Welcome to my YouTube channel Learning With Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे class ninth English NCERT Beehive का eighth chapter reach for the top. इस चैप्टर के टू पार्ट्स हैं। पहले पार्ट में Santosh Yadav जी के बारे में बताया गया है और Part-2 में Maria Sharapova के बारे में। तो पहले हम Part-1 करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम Maria Sharapova के बारे में पढ़ेंगे। Santosh Yadav कौन है? Santosh Yadav is an Indian mountaineer. She is the first woman in the world to climb Mount Everest twice successfully. तो ये एक पहली ऐसी महिला थी दुनिया की जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई दो बार सफलतापूर्वक की थी। She climbed the peak first May 1992 and again second time in 1993. The only woman in the world who was scaled Mount Everest twice was born in a society where the birth of son was regarded as a blessing. तो ये एक ऐसे समाज में इनका जन्म हुआ था जहाँ बेटों की, बेटों की जो पैदाइश है, बेटों का जो जन्म है वो तो वरदान माना जाता था। And a daughter though not consider a curse was not generally welcome. तो बेटियों का ना ही कोई वेलकम होता था बल्कि उनके जन्म को एक श्राप समझा जाता था। When her mother was expecting Santosh, जब उनकी माँ प्रेग्नेंट थी और संतोष पैदा होने को थी, a travelling holy man giving her his blessing assumed that she wanted a son. तो वहाँ से एक साधु जी गुजर रहे थे और उन्होंने उनकी माता जी को वरदान दिया कि, अ, तुमको बेटा ही होगा, और वो ये सोच रहे थे कि शायद वो बेटा ही चाह रही है, इसलिए उन्होंने ऐसा वरदान दिया। But to everyone surprise, the unborn child's grandmother who was standing close by told him that they did not want a son. लेकिन एक आश्चर्य भरी बात ये हुई कि जो बच्चे की दादी माँ थी, यानी जो बच्चा अभी जन्म नहीं लिया था, उनकी दादी माँ ने कहा कि मुझे बेटा नहीं बेटी चाहिए, वो नहीं चाहती थी बेटा। The holy man was also surprised. साधु भी काफ़ी आश्चर्यचकित हुए क्योंकि उस समय तो हर कोई बेटे की ही चाह रखता था। Nevertheless he gave the requested blessing. फिर भी जो साधु जी थे उन्होंने जो रिक्वेस्ट की गई थी वरदान के लिए, उन्होंने वो आशीर्वाद दे दिया। And as destiny would have it, the blessing seem to work. और डेस्टिनी जो थी वो काम कर गई, जो वरदान था वो पूर्ण हो गया और संतोष का जन्म हुआ। Santosh was born the sixth child. और संतोष जो थी उस घर की छठी संतान थी, उस परिवार की, अ, उसमें पहले से ही पांच बेटे थे और ये अब एक five son and a sister to five brother, तो पांच भाइयों की इकलौती बहन। She was born in the small village of Joniawas of Rewari district in Haryana. तो इनका जन्म हरियाणा के एक रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में हुए थे, छोटा सा गांव था जोनियावास, वहाँ पर 1969 में।
The girl was given the name Santosh, और जो लड़की थी उसको नाम दिया गया संतोष, जिसका मतलब था कंटेंटमेंट। कंटेंटमेंट मतलब धैर्य होना, संतोष होना, संयम है ना। But Santosh was not always content with her place in the traditional way of life. लेकिन संतोष अपने नाम के बिल्कुल विपरीत थी। उसको कभी भी अपने जो ट्रेडिशनल वे ऑफ लाइफ था, जो उनका पारंपरिक जीवन था, उसमें वो बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं होती थी। She began living life on her own terms from the start. उसने शुरू से ही अपनी शर्तों पर जीवन जीना शुरू किया। Where other girls wore traditional Indian dresses, Santosh preferred short. जहाँ पर बाकी लड़कियाँ जो ट्रेडिशनल इंडियन ड्रेसेस होती हैं जैसे सलवार कमीज़ और फ्रॉक वगैरह, तो वो क्या कहती थी, वो उन सब कपड़ों को नहीं पहनती थी, वो शॉर्ट प्रेफर करती थी, छोटे-छोटे कपड़े पहनती थी। Looking back she says now, from very beginning I was quite determined that if I choose the correct and rational path, the others around me had to change, not me. वो शुरू से ही एक बात कहती थी, जब वो पीछे की तरफ बात करें उनकी अपनी पिछली ज़िंदगी के बारे में, तो वो बताती हैं कि मैंने शुरू से ही ये निश्चय कर लिया था कि अगर मेरा चुना हुआ रास्ता सही होगा, रैशनल होता है किसी भी चीज़ के लिए अगर, अ, लॉजिक या सेंसिबल वे, तो लॉजिकली अगर मैं कोई पाथ को चुनूँगी तो जितने भी मेरे चारों तरफ के लोग हैं वो उनको बदलना होगा, मुझे नहीं। Santosh parent were affluent land owners. Affluent का मतलब होता है धन संपत्ति से पूर्ण। तो उनके जो माता-पिता थे वो काफ़ी ज़्यादा धनी थे और धनी ज़मींदार थे और वो अफोर्ड कर सकते थे अपने बच्चों को अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ाने के लिए, even to the country's capital New Delhi. यहाँ तक कि जो देश की राजधानी है नई दिल्ली, वहाँ पर भी वो पढ़ाने के लिए सक्षम थे। Which was quite close by. But in line with the prevailing custom in the family, Santosh had made to do the local village school. लेकिन अब तो वहाँ पर एक ऐसे रिवाज चल रहे थे परिवार में कि लड़कियों को बाहर नहीं जाने देना है, लड़के तो बाहर पढ़ सकते हैं पर लड़कियों को परमिशन नहीं थी। तो संतोष को उसी गांव के स्कूल में पढ़ना पड़ा। So she decided to fight the system in her own quiet way when the right moment arrived. तो उसने निश्चय किया कि वो इस, अ, समाज से, इस सिस्टम के खिलाफ लड़ाई लड़ेगी, लेकिन सही समय आने पर। And the right moment came when she turn sixteen. और सही पल जब आया जब वो सोलह साल की हुई। At sixteen most the girls in her village use to get married. सोलह साल की उम्र में जो उसके गांव की लड़कियां हैं उनकी अधिकतर शादी कर दी जाती थी। Santosh were also under pressure from her parents to do the same. और उसके माता-पिता ने भी इसी तरीके का दबाव डाला था संतोष पर।
A marriage as early as that was last thing on her mind. शादी तो उसके दिमाग में दूर दूर तक नहीं था, ये आखिरी ख्याल था उसके जीवन के लिए। She threatened her parents that she would never marry if she did not get proper education. और उसने अपने माता पिता को धमकी दी कि वो शादी कभी नहीं करेगी अगर उसको प्रॉपर एजुकेशन जब तक उसे ना मिल जाए, यानी वो पूरी पढ़ाई कर लेगी, शिक्षा प्राप्त करने के बाद ही वो शादी के बारे में सोचेगी। She left home, उसने घर छोड़ दिया and got herself enrolled in a school in Delhi, और फिर अपना दाखिला एक स्कूल के, दिल्ली के स्कूल में करवा लिया। When her parents refused to pay her education, अब माता पिता तो उसके घर छोड़ने से नाराज़ हो गए, तो उन्होंने उसकी शिक्षा के लिए पैसे देने से मना कर दिया, उन्होंने फीस देने से इनकार कर दिया। She politely informed them of her plans to earn money by working part time to pay her school fees. फिर उसने बड़ी विनम्रता के साथ अपने माता पिता को अपने प्लान्स के बारे में बताया कि वो पार्ट टाइम जॉब कर रही है अपनी स्कूल की फ़ीस देने के लिए, पैसे कमा रही है। Her parents then agreed to pay for her education. अब माता पिता तो अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे, तो वो बाद में मान गए और उन्होंने उसकी शिक्षा के लिए पैसे देना शुरू कर दिया। Wishing always to study a bit more and with her father slowly getting used to her urge from more education, Santosh passed the high school examination and went to Jaipur. अब उसकी जो ख्वाहिश थी थोड़ा और पढ़ने की, थोड़ा और पिताजी थोड़ा सा और पढ़ना है, तो वो धीरे धीरे उनके जो पिताजी थे वो इस चीज़ के आदी हो गए थे कि अब थोड़ा सा इसको पढ़ना है। तो जब भी वो अर्ज करती थी, यानी रिक्वेस्ट करती थी किसी भी शिक्षा के लिए, किसी भी क्लास के लिए, तो वो मान जाते थे। इसी तरीके से संतोष ने अपने हाई स्कूल के एग्ज़ाम पास की और वो जयपुर चली गई। She joined Maharani College and got a room Kasturba hostel. तो उसने महारानी कॉलेज को ज्वाइन किया और फिर वो कस्तूरबा हॉस्टल के कमरे में रहने लगी। Santosh remember Kasturba hostel face the Aravalli hills. तो संतोष को याद है, वो बताती हैं कि जो मेरा हॉस्टल है उसका जो कमरा है उसका फेस अरावली हिल्स चोटियों की तरफ था, हिमालय की चोटियों की तरफ। I used to watch villagers from my room. और वो बताती हैं कि जब हरा अरावली चोटी पर जब लोग चढ़ते थे, जो गांव वाले जाते थे, तो वो मेरे कमरे से दिखाई पड़ते थे। Going up the hill and suddenly vanishing after a while. तो वो चोटी पर चढ़ रहे होते थे पहाड़ों पर और अचानक वो वैनिश, गायब हो जाते थे थोड़ी देर बाद। One day I decided to check it out myself. तो एक दिन उनका भी दिल किया, उन्होंने निश्चय किया कि मैं भी ऐसा करके देखूंगी, मैं भी ऊपर चढ़ूंगी। I found nobody except a few mountaineers. और वो बताती हैं कि जब वो ऐसा करने के लिए निकली तो वहाँ पर और कोई नहीं मिला, केवल कुछ माउंटेनियर्स थे जो जो पर्वतारोही होते हैं, पर्वत चढ़ने वाले, केवल वही थे। I asked if I could join them तो मैंने उनसे पूछा, क्या मैं उन्हें ज्वाइन कर सकती हूँ? क्या मैं उनके साथ चल सकती हूँ? टू माई प्लेजेंट सरप्राइज और मुझे बहुत आश्चर्य हुआ, मुझे तो ऐसा लगा कि वो इनकार कर देंगे। दे आंसर्ड इन अफर्मेटिव उन्होंने पॉजिटिवली उत्तर दिया and motivated me to take a climbing और मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट किया कि हाँ तुम भी चढ़ सकती हो, क्यों? कौन सी बड़ी बात है? Six point then there was no looking back for this determined young girl और उस दिन के बाद इस निश्चय जिसने कर लिया था, इस छोटी सी लड़की ने, इसने कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखा। डिटरमाइंड करना किसी चीज़ का दृढ़ निश्चय करना। She saved money and enrolled in a course at Uttarkashi's Nehru Institute of Mountaineering और उन्होंने फिर पैसे बचाना शुरू किए और फिर अपना जो इनरोलमेंट है, अपना दाखिला Uttarkashi Nehru Institute of Mountaineering में करा लिया। My college semester in Jaipur तो जो उनके कॉलेज सेमेस्टर थे, जो एग्ज़ाम थे जयपुर में, वो अप्रैल के अंत में ख़त्म होने वाले थे, लेकिन वो नाइनटीन्थ मई तक चले। At I was suppose to be in Uttarkashi on twenty first तो और उन्हें इक्कीस मई तक उत्तरकाशी में पहुंचना था। So I did not go back home लेकिन इसी इसी कारण जब उनको इक्कीस तारीख को वहाँ पहुँचना था, इसी कारण वो अपने घर वापस नहीं गई। Instead I headed straight for the training बल्कि वो सीधे ट्रेनिंग पर चली गई। I had to write a letter of apology to my father without whose permission I had got myself enrolled at Uttarkashi. और वहाँ से उन्होंने अपने पिताजी को एक माफ़ी क्षमा भरा पत्र लिखा कि पिताजी मुझे माफ़ करिएगा, मैंने आपकी आज्ञा के विरुद्ध मैंने आपसे आज्ञा नहीं ली और मैंने उत्तरकाशी में अपना दाखिला करा लिया। Thereafter Santosh went on an expedition every year और फिर उस दिन से संतोष जो हैं हर साल उस यात्रा पर जाती थीं। Her climbing skill matured rapidly और उनके जो चढ़ने की स्किल्स थी वो काफ़ी मैच्योर हो गई थी, बहुत जल्दी मैच्योर हो गई थी। Also she developed a remarkable resistance to cold and the high altitude और रिमार्केबल रेजिस्टेंस का मतलब होता है कोई भी उल्लेखनीय प्रतिरोध, किसी चीज़ के आ, मतलब आप किसी से लड़ने के लिए सक्षम हो, प्रतिरोधक क्षमता जो डेवलप हो जाती है उसे कहते हैं रेजिस्टेंस पावर। तो उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस पावर जो है वो डेवलप हो गई थी कोल्ड यानी ठंड के प्रति और एल्टीट्यूड हाइट के प्रति, यानी उन्हें ना ऊंचाई से डर लगता था और वो थोड़ा सा ठंड को भी बर्दाश्त कर पाती थी। इक्विप्ड विद आयरन विल, अब वो काफ़ी ज़्यादा दृढ़ शक्ति, उनकी इच्छा शक्ति जो थी वो काफ़ी मजबूत हो गई थी। Physical endurance and amazing mental toughness, उनकी जो शारीरिक क्षमता थी, एंड्योरेंस मतलब होता है सहन शक्ति, वो भी काफ़ी डेवलप हो गई थी और उनके अंदर जो मानसिक तौर पर भी उन्होंने अपने आप को काफ़ी टफ बना लिया था। She proved herself repeatedly, और वो बार बार अपने आप को प्रूव करके दिखा रही थी।
The culmination of her hard work and sincerity came in 1992 और उनकी जो मेहनत थी, उनका, उसका नतीजा वो कब रंग लाई? जब वो 1992 में उन्होंने पहली बार अरावली हिल्स पर पहली बार चढ़ाई करी। And sincerity just before four years after she had shyly asked the Aravalli mountaineers if she could join them. और बिल्कुल चार साल बाद जब उन्होंने अरावली माउंटेनियर्स से रिक्वेस्ट की थी कि क्या मैं उन्हें ज्वाइन कर सकती हूँ, काफ़ी झिझकते हुए उन्होंने उनसे पूछा था। At barely twenty years of age Santosh Yadav scaled Mount Everest और लगभग बीस साल की उम्र में संतोष यादव ने पहली बार माउंट एवरेस्ट को चढ़ाई करी और वो पहली यंगेस्ट वुमेन बन गई वर्ल्ड की अचीव द फीट जो इन्होंने जो कार्य किया था साहसपूर्ण, इसको अचीव करने की पहली यंग वुमेन बन गई थी दुनिया की। If her climbing skill physical fitness and mental strength impressed her seniors her concern for others and desire to work together with them found her a special place in heart of fellow climbers. तो इनके अंदर इतनी अच्छी क्लाइंबिंग स्किल थी, फिज़िकल फिटनेस बहुत अच्छी थी, मेंटल स्ट्रेंथ होने के बाद भी इनके जो सीनियर्स थे, जो इनसे बड़े लोग थे, वो काफ़ी इनसे प्रभावित हुए। यहाँ तक कि जो इनके फेलो क्लाइंबर्स थे, ये उनकी भी हेल्प करती थी और उनके साथ भी इनका जो रवैया था वो बहुत अच्छा था। तो वो लोग भी इनको अपने दिल में बसाते थे, इनको काफ़ी पसंद करते थे, क्योंकि ये कभी भी घमंड नहीं करती थी। During 1992 Everest mission, Santosh Yadav provided special care to the climber who lay dying at a South Col. और जब 1992 में ये एवरेस्ट मिशन पे थी तो संतोष यादव ने एक क्लाइंबर थे जो कि काफ़ी बुरी हालत में थे, साउथ कोल पर वो काफ़ी उनकी हालत ख़राब हो गई थी उस क्लाइंबर की, और इन्होंने उसकी काफ़ी स्पेशल केयर की थी। She was unfortunately unsuccessful in saving him, लेकिन दुर्भाग्यवश वो उनको बचाने में असफल रहीं। However she manage to save another climber, लेकिन फिर भी इन्होंने एक दूसरे क्लाइंबर थे जिनका नाम मनो मोहन सिंह था, उनको उनकी जान इन्होंने बचाई। Who would have met with the same fate, क्योंकि उसी चढ़ाई के दौरान ये उनसे मिली थी। She not shared her oxygen with him, और वो उनको ना बचा पाती अगर ये अपना ऑक्सीजन जो है वो उनके साथ शेयर ना करती। Within 12 months, Santosh found herself a member of an Indo-Nepalese women's expedition that invited her to join them. बारह ही महीनों में, क्योंकि ये इतनी कड़ी मेहनत करती थी, ये इतनी ज़्यादा कुशल थी, विद इन ट्वेल्व मंथ्स संतोष ने पाया कि उनको इंडो नेपालीज वुमेन जो एक्सपेडिशन होता है उनकी मेंबर बनने के लिए इनविटेशन आया कि वो इनको ज्वाइन कर लें। She then scaled second time in Mount Everest, thus setting a record as the only woman to have scaled the Everest twice. और 20 साल की उम्र में इन्होंने एवरेस्ट को दो बार चढ़ के एक रिकॉर्ड बना दिया था। ये केवल पहली महिला थी, अकेली महिला थी जिसों जिसने एवरेस्ट पर इतनी कम उम्र में दो बार चढ़ाई की थी। And securing for herself and India a unique place in annals of mountaineer. और माउंटेनियरिंग में यानी पर्वतारोही जो होते हैं उसमें सबसे कम उम्र की ये पहली महिला थी जिन्होंने एवरेस्ट की सक्सेसफुली दो बार चढ़ाई की थी। In recognition of her achievement, the Indian government bestowed upon her one of the nation top honour, the Padma Shri. और इनकी जो पहचान है, जो इन्होंने अचीवमेंट हासिल करे थे, भारत सरकार ने भी इनको जो नेशन के टॉप ऑनर्स होते हैं, टॉप रिवॉर्ड्स होते हैं, पद्मश्री, उससे इनको सम्मानित किया था। डिस्क्राइबिंग हर फीलिंग्स, ये अपनी भावनाओं को बताती हैं। When she was literally on the top of the world, जब ये उस चोटी पर थी। Santosh has said it took some time for the enormity of the moment to sink in. उस हाई पॉइंट को, उस पल को समझने में मुझे कुछ समय लगा था। Then I unfurled the Indian tricolour, और फिर मैंने अपना भारत का तिरंगा फहराया वहाँ पे। And held it aloft on the roof of the world. Aloft होता है काफ़ी ऊंचाई पर। मैंने अपने भारत के झंडे को फहराया और मुझे क्या महसूस हो रहा था वो मैं बयान नहीं कर सकती। The feeling is indescribable, यानी वो जो वो जो महसूस कर रही थी मैं, वो बिल्कुल भी उल्लेखनीय नहीं है, मैं उसको बयान नहीं कर सकती। The Indian flag was flying on the top of the world. It was truly a spiritual moment. जब भारतीय जो तिरंगा है वो उस चोटी पर लहरा रहा था, दुनिया की ऊंची चोटी पर लहरा रहा था, तो ये जो मोमेंट था ये आत्मिक था। I felt proud as an Indian, और मैं भारतीय होने पर गर्व महसूस कर रही थी। Also a fervent environmentalist, Santosh collected and brought down 500 kilograms of garbage from the Himalayas. और वो एक strong, having a strong and sincere feeling, fervent मतलब होता है काफ़ी uh, कड़ी uh, जो महसूस करते हैं, तो वो एक इन्वायरमेंटलिस्ट थी, इसलिए उन्होंने वहाँ से लगभग आधा किलोग्राम कूड़ा करकट इकट्ठा किया था हिमालय से और वो नीचे लेकर आई थी वहाँ से। तो ये चैप्टर का फर्स्ट पार्ट हो गया। इसका सेकंड पार्ट में हम Maria Sharapova के बारे में पढ़ेंगे। आपको ये कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा, और सेकंड जो वीडियो है उसका लिंक भी आपको इसमें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से उसको देख सकते हैं।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।